Hare Krishna to all beautiful soul. तो देखते हैं क्या मैसेज है आपके पर्सन का आपके लिए। लेकिन उससे पहले गाइज, अगर आप अभी तक मेरे चैनल पे सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए, जिससे कि आपकी आपको मेरी वीडियोस की रेगुलर नोटिफिकेशन मिलती रहे। और इस वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए। तो let's see क्या मैसेज है। The message is children, your love life is affected by children. Guys, अगर आपके खुद के बच्चे हैं तो आपके लिए मैसेज है कि आप अपने टाइम को मैनेज करना सीखिए कि आपको अपने बच्चों को कब टाइम देना है और अपने पर्सन को कब टाइम देना है। और इन केस आप आपके रिलेशनशिप में लाइक अभी तक आपका कोई बेबी नहीं है तो हो सकता है कि आपके पर्सन आपके घर में जो बच्चे हैं या उनके जो बच्चे हैं उनसे बहुत ज़्यादा आपका रिलेशनशिप अफेक्ट कर रहा है। और कुछ लोगों के लिए आपके पेट्स की वजह से भी रिलेशनशिप में बहुत असर आ रहा है, है ना। और ये असर सिर्फ नेगेटिव ज़रूरी नहीं है, नेगेटिव ही हो, ये पॉजिटिव भी हो सकता है। Like the more you care to your pet, the more they love you, the more you love your children, the more they love you, है ना। आप जितना अपने बच्चों का ख्याल रखते हैं उतना ही आपके पर्सन आपकी तरफ अट्रैक्ट होते हैं। अब जितना अपने पेट्स का ध्यान रखते हैं उतने ही आपके पर्सन आपको अट्रैक्ट, आपकी तरफ अट्रैक्ट होते हैं। इसके साथ साथ आपके लिए जो मैसेज है ना वो ये भी है, आपके अंदर का जो बचपना है ना, that your childish nature, वो जो चुलबुला नेचर है, वो जो आप बाबू सोना वाला नेचर है, या जिस तरह से आप ज़िद करते हो, जिस तरह से आप अपनी बात मनवाते हो, जिस तरह से आप केयर करते हो, बातों पे रूठ जाते हो, मनाते हो, उस चीज़ से आपके पर्सन को बहुत इफ़ेक्ट करता है। लाइक वो चीज़ ना आपके पर्सन को मैटर करती है। और आपके लिए यही मैसेज है कि अपने उस इनर चाइल्ड को ना मेंटेन करके रखो। लाइक ना तो उसे बहुत ज़्यादा मेच्योरिटी की तरफ लेके जाओ कि आपका इनोसेंस खो जाए, और ना ही आप उसको उतना ज़्यादा डाउन लेके जाओ कि आपका जो एट प्रेजेंट में कंडीशन है वो और ज़्यादा बिखर जाए, क्योंकि आप इमेच्योर बच्चे की तरह एक बिहेव करने लगो। तो the main जो इस रीडिंग का फोकस है ना वो यही है कि आप अपने, अपने आप से जितना प्यार करेंगे ना, अपने इनर चाइल्ड से जितना प्यार करेंगे, इनर चाइल्ड को जितना मैच्योर करते हुए अपनी प्रेजेंट की कंडीशन में जितना चाइल्डिश रहते हैं, आपके पर्सन को वो सबसे ज़्यादा अच्छा लगता है और आप उसको मेंटेन करके रखें। I hope you like this message. अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करना तो बिल्कुल भी मत भूलिएगा। God bless.